प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के जन्मदिवस पर हर साल कुछ न कुछ खास होता है और इस साल भी बहुत कुछ खास अंदाज में होने वाला है। पीएम नरेंद्र मोदी के जन्मदिन पर 17 सितंबर को रक्तदान अमृत महोत्सव का शुभारंभ किया जा रहा है। इसके लिए आरोग्य सेतु पोर्टल पर पंजीयन शुरू हो गया है। 17 सितंबर को देश भर में एक लाख यूनिट रक्त एकत्रित करने की योजना है। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा सभी राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों को इस अभियान को लेकर एक पत्र भेजा गया है और इसमें कहा गया है कि यह अभियान राष्ट्रीय स्वैच्छिक रक्तदान दिवस यानी 1 अक्टूबर तक जारी रहेगा और स्वैच्छिक रूप से ये रक्तदान दिवस मनाया जाएगा। आधिकारिक सूत्रों ने बताया कि रक्तदान अमृत महोत्सव के तहत आरोग्य सेतु पोर्टल पर स्वैच्छिक रक्तदान के लिए पंजीयन चालू हो गया है और इसमें लोगों से रक्तदान करने और मानवता की खातिर प्रधानमंत्री के मिशन का हिस्सा बनने का आह्वान किया है। वर्तमान में अगर देखें तो एक्सीडेंट्स की संख्या बहुत ज्यादा बढ़ रही है और भी कई सारे मामलों में रक्त की बहुत ज्यादा आवश्यकता होती है, इसलिए मानवता को मद्देनजर रखते हुए ये बड़ा अभियान चलाया जाएगा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के जन्मदिवस पर 17 सितंबर को ये बहुत ही बड़ी उपलब्धि होगी। आपको बता दें 1 अक्टूबर तक स्वैच्छिक रक्तदान दिवस ये मनाया जाएगा। केंद्रीय स्वास्थ्य सचिव राजेश भूषण द्वारा गत सप्ताह भेजे गए इस पत्र में कहा भी गया कि इस अभियान का नारा होगा रक्तदान एकजुटता का कार्य है, प्रयास में शामिल हों और जीवन बचाएं। सभी राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों से स्थानीय क्षेत्रीय भाषाओं में अभियान आयोजित करने का अनुरोध भी कहा गया है। सूत्रों ने बताया है कि आरोग्य सेतु ऐप पर रक्तदान के लिए पंजीयन स्टार्ट हो चुके हैं। 17 सितंबर को मेगा रक्तदान शिविर के बाद सभी राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों में 1 अक्टूबर को यानी राष्ट्रीय स्वैच्छिक रक्तदान दिवस तक रक्तदान अभियान जारी रहेगा। तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के जन्मदिवस पर यह खास होने वाला है। तो क्या है आपकी राय, कमेंट करके बताइए और आगे की तमाम खबरें सबसे पहले देखते रहने के लिए आप बने रहिए InKhabar के साथ।
InKhabar चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन।